एक समय की बात है, एक ब्राहमन दमपत्ती की कोई संतान नहीं थी, जिस कारण वह बेहत दुहकी थे, एक समय ब्राहमन वन में हनुमान जी की पूजा के लिए गया, वहां उसने पूजा के साथ महावीर जी से एक पुत्र की कामना की, घर पर उसकी स्त्री भी पुत्र की प्रा ब्राहमनी ना भोजन बना पाई और ना ही हनुमान जी को भोग लगा सकी, उसने प्रण किया कि वह अगले मंगलवार को हनुमान जी को भोग लगा कर ही भोजन करेगी। ब्राहमनी अति प्रसंद हुई, उसने बालक का नाम मंगल रखा, कुछ समय उपरांत जब ब्राहमन घर आया, तो बालक को देख पूछा कि वह कौन है। पीछे से मंगल मुस्कुरा कर आ गया, उसे वापस देख कर ब्राहमन आश्चर्यचकित रह गया। रात को हनुमान जी ने उसे सपने में दर्शन दिये और बताया कि यह पुत्र उसे उन्होंने ही दिया है। ब्राहमन सत्य जानकर बहुत खुश हुआ। इसके बाद ब्राहमन दमपत्ती प्रत्येक मंगलवार को वरत रखने लगे। जो मनुष्य मंगलवार वरत कथा को पढ़ता या सुनता है और नियम से वरत रखता है उसे हनुमान जी की क्रिपा से सब कष्ट दूर होकर सर्व सुख प्राप्त होता है और हनुमान जी की दया के पात्र बनते हैं।